सीता सोरेन की बेटी ने दादा शिबू सोरेन से मांगा टिकट, इस सीट से ठोक दी दावेदारी, हेमंत सोरेन भी फंसे धर्म संकट में। झारखंड की राजनीति काफी दिलचस्प हो गई है। सीता सोरेन भी लगातार चर्चा में है क्योंकि उनको जामा से टिकट नहीं मिला बल्कि जामताड़ा से मिला और खुद इरफान अंसारी ने कहा कि बीजेपी ने सीता सोरेन का पॉलिटिकल मर्डर किया। और जब सीता सोरेन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था उस वक्त भी उनकी नाराजगी सामने आई थी और ये कहा था कि जामा जो है वो हमारी परंपरागत सीट रही, लेकिन जामताड़ा से हमें टिकट दिया गया और अपनी बेटी के टिकट नहीं मिलने पर भी नाराजगी जताई थी। हमने वो खबर आपको दिखाया भी था। अब जो नई खबर है वो काफी दिलचस्प है। ये जान लीजिए कि जामा से अब तक प्रत्याशी का ऐलान नहीं हुआ। खबर ये आई थी कि लुइस मरांडी, जिन्होंने कभी हेमंत सोरेन को विधानसभा चुनाव हराया था, लगातार टक्कर देती रही थी, वो जब जेएमएम में शामिल हुई तो खबर आई कि जामा से उनको टिकट मिलेगा, लेकिन जामा पर अभी सस्पेंस बरकरार है। अब क्यों देर हो रही है इसको लेकर खुलासा हुआ है। सीता सोरेन की बेटी हैं, उन्होंने अपने दादा शिबू सोरेन से मुलाकात की और खबर यह है कि मुलाकात करके उन्होंने जामा सीट से दावेदारी ठोक दी है। ऐसे में हेमंत सोरेन भी धर्म संकट में फंस गए हैं। हो सकता है कि शिबू सोरेन की पोती हैं सीता सोरेन की बेटी, तो एक लगाव होता है और शिबू सोरेन को सीता सोरेन की बेटी ने कन्विंस किया कि जामा से इनको टिकट मिल जाए और वो जेएमएम में ही रहेंगी। तो अब सीता सोरेन की बेटी ने जामा सीट से दावेदारी ठोकी है। क्या इसके पीछे सीता सोरेन का भी हाथ है? क्योंकि सीता सोरेन जो है वो लगातार नाराजगी जाहिर कर रही थी। सीता सोरेन लोकसभा का चुनाव हार गई, अब जामताड़ा से मिला है और लगभग जो विश्लेषक कहते हैं, ये जो राजनीति के जानकार वो कहते हैं कि जामताड़ा से सीता सोरेन का जीतना लगभग मुश्किल है। वहां पर इरफान अंसारी का पलड़ा भारी है। जब लोकसभा चुनाव में लीड करवा दिया अपनी विधानसभा सीट से, जब वो खुद विधायक है और हाल में उनका कद भी बढ़ा है, वो मंत्री भी बने हैं, ऐसे में इरफान अंसारी का पलड़ा भारी है। तो क्या जामा से सीता सोरेन की बेटी जेएमएम के टिकट पर चुनाव लड़ेंगी? हालांकि जामा में लुइस मरांडी जो पहले भाजपा में थी, जेएमएम में शामिल हुई, अब उनको वहां से टिकट देने की खबर है जेएमएम, जेएमएम के टिकट पर। तो जो जामा में जेएमएम के कट्टर समर्थक हैं वो भी विरोध कर रहे हैं कि लुइस मरांडी को टिकट नहीं मिलना चाहिए, यानी सीता सोरेन के पक्ष में वहां के जेएमएम कार्यकर्ता हैं। ऐसे में हेमंत सोरेन थोड़े से धर्म संकट में है। हालांकि ज्यादा संभावना इसी बात की है कि वहां से लुइस मरांडी को चुनावी मैदान में हेमंत सोरेन उतारेंगे, क्योंकि लुइस मरांडी, मरांडी को बीजेपी ने बाकायदा यह कहा था, खुद अमित शाह ने दो बार कॉल किया कि आप बरहेट से चुनाव लड़िए, पूरी भाजपा आपके साथ है, लेकिन लुइस मरांडी हेमंत सोरेन के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ना चाहती थी। उनका यह कहना था कि मेरी पूरी तैयारी जो है वो दुमका सीट से थी, मुझे पहले नहीं बताया गया, और फिर वो जेएमएम में शामिल हुई। तो क्या दादा शिबू सोरेन अपनी पोती के पक्ष में आएंगे? क्या वो हेमंत सोरेन को ये कहेंगे कि हमारी पोती को वहां से टिकट दे दो, वो दादी से मिली, दा, दादा से मिली? तो इस तरह की चर्चाएं जो हैं, हैं कि सीता सोरेन की बेटी ने यह कहा है कि जामा से उनको टिकट दिया जाए, क्योंकि अगर जामा से एक बार सीता सोरेन वहां से बाहर निकल जाती हैं तो फिर सीता सोरेन का या उनके जो आने वाले पुत्री हैं उनका वहां से दावेदारी कम हो जाएगी। ऐसे में सीता सोरेन की बेटी इस पूरी कोशिश में है कि जेएमएम के सिंबल पर वो वहां से चुनाव लड़ें, क्योंकि बीजेपी ने अपने प्रत्याशी का ऐलान भी कर दिया है और उनकी बेटी की मजबूरी इसलिए है कि भाजपा उनको टिकट भी नहीं दिया और शायद आगे मिलने की संभावना भी ना हो। तो अब देखना दिलचस्प होगा, जामा सीट को लेकर सस्पेंस जो है उस पर सबकी नजर है। क्या वहां से लुइस मरांडी चुनावी मैदान में उतरेंगी या फिर शिबू सोरेन के दबाव में आकर हेमंत सोरेन अपनी भतीजी को टिकट देंगे। अगर ऐसा करते हैं तो परिवारवाद का भी आरोप लगेगा, क्योंकि इस वक्त जो लिट्टीपाड़ा के विधायक थे उनका टिकट काटा गया, तो सवाल पूछा हेमंत सोरेन से कि आपने बसंत सोरेन को टिकट दिया, कल्पना सोरेन को टिकट दिया, तो फिर मुझसे टिकट क्यों छीन लिया गया और जेएमएम पर परिवारवाद का आरोप लगा। ऐसे में इसकी कम संभावना है सीता सोरेन की बेटी को शिबू सोरेन के कन्विंस होने के बाद भी हेमंत सोरेन टिकट दें, ऐसा करेंगे तो परिवारवाद का और ज्यादा आरोप लगेगा और ऐसे में हेमंत सोरेन कम से कम लुइस मरांडी को नाराज तो नहीं करना चाहेंगे। आपको क्या कुछ लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।